बिसम्मिन आर्मार नुभाई मस्लाम नेकुम स्टूडेंस Microsoft Excel के एक नीवले लेक्षर के साथ मैं हूं जैन स्टूडेंस तोडेंस लेक्षर इस अल अबोट टिल्डा साइन आज हम देखेंगे कि टिल्डा का साइन जो है इसके यूजिस क्या है इसकी application क्या है इसको किस तरह आप Excel में यूजिस करके एक्सल में यह आपकी help कर सकता है तो देखें अगर आप से कहा जाए कि आपने यहां से जो आपका जितना भी sheet में data शो हो रहा है आपने dollar के sign को find करना है देन आप क्या करेंगे आप keyboard से control F करेंगे और यहां पर आप dollar का sign लिखेंगे जैसे आप dollar का sign लिखेंगे find all करेंगे तो देखें जिस cell में dollar का sign है वो cell हमारा यहां पर select हो गया लेकिन अगर आप से कहा जाए कि आपने dollar का sign find नहीं करना आपने करना है जी question mark sign तो जैसे आप question mark sign लेकर find all करेंगे तो देखें होगा क्या जैसे मैंने question mark sign find किया हमारे पास number one, number two, number three and four इन चार cell में question mark sign था लेकिन Excel ने क्या किया उसने सारी के सारे cells लेकर ली है यह इसलिए हुआ क्योंकि हमारा question mark sign है यह एक wild card है इसी तरह अगर मैं यहाँ से इसको remove करता हूँ, hash की sign को find करता हूँ, दुबारा find डाल पर जाता हूँ तो hash का sign जो है जिस cell में है, वो cell हमें यहाँ पर show हो गया लेकिन अगर हम इसकी बजाए asterisk का sign find करें, then क्या होगा, then देखते हैं जैसे मैंने asterisk assign क्लिक किया, तो सारे select की रहीं दुबारा select होगी ऐसा इसलिए होता है, कि आप जितनी भी चीजों को excel में search करेंगे, सारी की सारी चीजें आप आपका find and replace का feature है, इससे search हो सकेंगे लेकिन जो आपका asterisk assign और question mark assign है, यह आप search नहीं कर सकते because of these symbols are wild card, यह symbols जो हैं, यह wild card हैं, इसलिए आप इनको use नहीं कर सकते sorry, इसको आप find नहीं कर सकते, अब यह चीजें के wild card होते क्या है, इससे आपको क्या फाइदा होता है, यह हम वीडियो के last में देखेंगे अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं, कि अगर आपको यह दोनों word join को search करना पड़ जाए, then आप कैसे करेंगे, आपने क्या करना है, आपने keyword से control F की प्रेस करनी है, और इसके बाद आपने यहाँ पर आपने लिखना है, तिल्डा का sign और उसके बाद question mark, तिल्डा का sign और question mark लिखेंगे, then क्या होगा, मैंने find all किया, और जिन cell में आपके पास question mark है, यह देखें, ताहर रियाज और फरहान मुस्तफा और इसके बाद, यह दो cell है, question mark के, तो यह cell हमें यहाँ पर show हो जाएंगे, because of tilde, जब यह आप question mark को find करने लगें, तो शुरू पर tilde लगा लगा लि गिया, तो जिन cell में हमारे पास asterisk assign है, वो cell हमें यहाँ पर show हो जाएंगे, अगर आप tilde का sign use नहीं करेंगे, तन हमारे पास जिन cell में asterisk है, question mark है, वो find नहीं होंगे, अब देख लेते हैं, कि हर चीज तो हमारे पास find हो रही है, लेकिन हमारे पास asterisk और question mark क्यों find नहीं ह क्योंकि यह wild card है, wild card का हमें एक फाइदा क्या होता है, वो देख लेते हैं, यह देखें अगर आप से कहा जाए, कि आपने यह जो word है, a, d, k, a, a, a है, इसमें आपने k और a को remove करना है, उसके बाद दो a जो है, यहाँ पर रहें, और बागी सारे के सारा word यहाँ पर है, कि मैं यहाँ पर आता हूँ, और मैं यह चाहता हूँ कि एक करेक्टर जो है, इसको remove करूँ, then क्या करूँगा, मैं, k के बाद, मैं question mark को use करूँगा, जैसे मैं k के बाद question mark use करूँगा, तो हमारे पास k के बाद, jyay है, यह remove हो जाएगा, या फिर मैं a करता हूँ, मैं t के के बाद question mark यूज करूंगा तो यहां से T के बाद J और यहां से T के बाद K जो है यह रिमूव हो जाएगा यह देखें मैंने replace all किया देन देखें यहां पर माज़ पाद T के बाद जो K था और T के बाद जो J था वो रिमूव हो गया है all done we made two replacement ऐसा इसलिए है because के जो हमारा question mark का sign है यह एक wild card है and this is used for single character अगर आप यह करें मैं इसको ctrl z key press करके वापिस लेके आता हूँ मैंने ctrl z किया हमारे पास word वापिस आगे है अगर आप यह करें मैं T के बाद यहां पर लिख देता हूँ जी मैं K के बाद कर देता हूँ यहां पर multi character जहां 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 पर key होगा उसके बाद वाले सारे के सारे जो word है because of asterisk sign वो remove हो जाएंगे तो देखें मैंने यहां पर replace all पर click किया तो देखें यहां पर key के बाद वाले सारे जो character थे वो remove हो गए है क्योंकि हमारा जो asterisk assign है यह use किया जाता है multi character के लिए और हमारा जो question mark assign है इसको use किया जाता है single character के लिए तो इसलिए हमारा asterisk assign और हमारा question mark assign यह दोनों हमारे wild card है हमने wild card का use सीख लिया यह समय लिए wild card होते किया है और इसके साथ हमने wild card को axle में find करने का method भी सीख लिया I hope कि आपको इन तमाम की तमाम चीज़ों की समझ आई होगी, अगर किसी चीज़ की समझ नहीं हो तो वीडियों से comment कीजेगा, अगर वीडियों नहीं पसंद आई तो like और share दूर कीजेगा Thanks for watching this video